उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार जिस तरह से यहाँ के छोटे बड़े धार्मिक और आध्यात्मिक केंद्रों पर पर्यटन को बढ़ावा दे रही है, उससे अवश्य ही एक तरफ विकास को पंख लगेंगे, साथ में रोजगार के बहुत से अवसर भी पैदा होंगे। इस संबंध में Aviral Times के राजनैतिक समीक्षक मृत्यंजय दीक्षित विस्तार से बता रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी अपनी लोकप्रियता के कारण हिमाचल और गुजरात में जमकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं, किंतु उनकी दृष्टि एक पल के लिए भी अपने प्रदेश के विकास कार्यक्रमों से नहीं हटती। वे इस व्यस्तता के बीच भी प्रदेश के विकास के लिए नई नीतियों पर विचार मंथन करते हुए उन्हें अनुमति प्रदान कर रहे हैं। प्रदेश की कानून व्यवस्था लगातार सुधार की ओर अग्रसर है, अतः प्रदेश सरकार एक ट्रिलियन डॉलर दस खरब अमेरिकी डॉलर की अर्थव्यवस्था का लक्ष्य लेकर निवेश को गति प्रदान करने का काम कर रही है। इस दिशा में कई नीतिगत प्रयास हो रहे हैं और प्रदेश की नई पर्यटन नीति भी इसी का एक अंग है जो निवेशकों को आकर्षित करने का काम करेगी। प्रदेश सरकार की नई पर्यटन नीति बहुआयामी विकास को धार देने वाली है और यदि इसको सही ढंग से धरातल पर उतारा गया तो प्रदेश में धार्मिक, आध्यात्मिक और सांस्कृतिक पर्यटन नई ऊंचाइयों को छूने जा रहा है। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भी निवेशकों को विभिन्न योजनाओं के अंतर्गत आकर्षित किया जा रहा है। प्रदेश सरकार ने नई पर्यटन नीति में 22 नई गतिविधियों को जोड़ा है, जिसमें बजट hotel, heritage hotel, star hotel, heritage home stay, eco tourism की इकाइयाँ, कारवां टूरिज्म यूनिट, प्रदर्शनी, तीर्थयात्रा, धर्मशालाएँ, wellness resort, all weather seasonal camp, जलाशय, झील, वेलनेस टूरिज्म तथा एडवेंचर टूरिज्म को भी शामिल कर लिया गया है। अब पर्यटन का विकास गाँवों तक किया जाएगा। प्रत्येक गाँव में किसी प्राचीन मंदिर, धरोहर व महापुरुषों से संबंधित स्थलों को चिन्हित करके उस गाँव का भी विकास किया जाएगा। अमृत सरोवरों के माध्यम से भी पर्यटन को बढ़ावा दिया जाएगा। जिस प्रकार प्रदेश सरकार ने एक जिला एक उत्पाद योजना पर काम किया है, उसी प्रकार अब एक जिला एक पर्यटन केंद्र का भी विकास किया जाएगा। अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण और रामलला के सूर्यतिलक की अद्भुत व्यवस्था से वहाँ भारी संख्या में देशी व विदेशी श्रद्धालु आएँगे। वहीं मथुरा और काशी में भी भक्तों की भारी संख्या आएगी। अयोध्या, मथुरा व काशी आने वाले तीर्थ यात्रियों के लिए विकास के काफी काम किए जा रहे हैं। प्रदेश में रामायण और कृष्ण सर्किट की नए सिरे से स्थापना की जाएगी। रामायण सर्किट में अयोध्या, चित्रकूट, बिठूर समेत अन्य धार्मिक स्थल शामिल होंगे। कृष्ण सर्किट में मथुरा, वृंदावन, गोकुल, गोवर्धन, बरसाना, नंदगांव, बलदेव से लेकर अन्य धार्मिक स्थलों को जोड़ा जाएगा। इसी तरह बुद्धिस्ट सर्किट में कपिलवस्तु, सारनाथ, कुशीनगर, कौशाम्बी, श्रावस्ती, रामग्राम समेत कई स्थल शामिल होंगे। नई पर्यटन नीति में हस्तिनापुर, काम्पिल्य, अहिच्छत्र, बरनावा, मथुरा, कौशाम्बी, गोंडा, लाक्षागृह जैसे स्थलों को जोड़ते हुए महाभारत सर्किट की स्थापना की जाएगी। विंध्यवासिनी देवी, अष्टभुजा से लेते हुए देवीपाटन, नैमिषारण्य, मां ललिता देवी, ज्वाला देवी, शाकुंभरी देवी, सहारनपुर से शिवानी देवी, चित्रकूट और शीतला माता मऊ तक शक्तिपीठ का विकास किया जाएगा। प्रदेश में जैन सर्किट भी बनाया जाएगा। यह देवगढ़, हस्तिनापुर से लेकर पार्श्वनाथ दिगंबर जैन मंदिर, रामनगर तक होगा। नई पर्यटन नीति के अंतर्गत अब स्वतंत्रता संग्राम सर्किट भी बनाया जाएगा, जिसमें स्वतंत्रता संग्राम के अहम स्थान जैसे मेरठ, शाहजहांपुर, काकोरी, चौरी चौरा आदि स्थलों को जोड़ा जाएगा।
बुंदेलखंड सर्किट का भी विस्तार किया जा रहा है। नई पर्यटन नीति में सभी पर्यटन श्रेणियों की इकाइयों की स्थापना पर किए गए पूंजी निवेश पर सब्सिडी दी जाएगी। नई नीति में रोजगार सृजन पर ईपीएफ सब्सिडी, नवाचार, विशिष्ट प्रोत्साहन विपणन एवं संवर्धन प्रोत्साहन, राज्य की दुर्लभ व लुप्तप्राय कला, संस्कृति और व्यंजनों का संरक्षण, संवर्धन और पुनर्जीवित किए जाने के लिए प्रोत्साहन की व्यवस्था है। प्रदेश सरकार की नई नीति में बंद पड़े पुराने किलों व महलों को भी पर्यटन की दृष्टि से खोलने का निर्णय लिया है। प्रदेश सरकार ने पर्यटन नीति के अंतर्गत इस क्षेत्र में आगामी पाँच साल में दस लाख युवाओं को रोजगार देने का लक्ष्य भी रखा गया है। प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में भाजपा सरकार आने के साथ ही प्रदेश में पर्यटन तीव्र गति से गतिमान हो रहा है। अयोध्या में भव्य श्रीराम मंदिर का निर्माण प्रारंभ हो जाने के बाद और अयोध्या में हर दीपावली के अवसर पर भव्य दीपोत्सव के आयोजन तथा विविध देशों के कलाकारों द्वारा रामलीला मंचन आदि से अयोध्या का दीपोत्सव पर्यटन के अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर अपना महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अपनी बाली यात्रा के दौरान वहां के भारतीय समुदाय को संबोधित करते हुए अयोध्या का उल्लेख करते हुए कहा था कि हर व्यक्ति की अयोध्या आने की इच्छा होती है, जिसका संदेश साफ है कि आने वाले समय में विश्व के प्रत्येक कोने में निवास करने का हर हिंदू अयोध्या आएगा, जिसके लिए आदर्श व्यवस्था की जा रही है। अयोध्या में अभी से ही लाखों की संख्या में भक्त उमड़ रहे हैं। काशी में भव्य काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का काम जारी है, वहां पर भी सावन माह से अब तक करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु आ चुके हैं। विगत सप्ताह से एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के अंतर्गत काशी तमिल संगमम का आयोजन किया जा रहा है। इस आयोजन के बाद भी वहां दक्षिण भारतीय शिव भक्तों की भारी भीड़ उमड़ सकती है। वृंदावन में बांके बिहारी कॉरिडोर भी बनने वाला है। अयोध्या की पाँच और चौदह कोसी परिक्रमा, वृंदावन और गोवर्धन परिक्रमा, चित्रकूट परिक्रमा पथ भी विकसित हो रहे हैं। प्रयागराज का कुंभ और माघ मेला तथा गोरखपुर का गोरक्षपीठ प्रदेश में आध्यात्मिक पर्यटन के दो बड़े केंद्र हैं। राजधानी लखनऊ में भी पर्यटकों को लुभाने के लिए कई आकर्षक उपाय किए जा रहे हैं, जिनका असर दिख रहा है। पर्यटकों को लखनऊ भ्रमण कराने के लिए वातानुकूलित इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। लखनऊ शहर में भी पर्यटन के विविध स्थल हैं जहां पर लोग बड़ी संख्या में पहुंचते हैं। प्रदेश की राजधानी लखनऊ में ही वर्ष 2017 में पचास लाख इकसठ हजार एक सौ तिरानवे यात्री आए और अब 2021 में यह संख्या बढ़कर तैंतालीस लाख बानवे हजार चार सौ पैंतीस हो गई है। यात्रियों को बसों के माध्यम से भ्रमण कराने के लिए मार्ग तय कर लिए गए हैं। यही नहीं, अब लखनऊ के आसपास छोटे जिलों व कस्बों में भी पर्यटक स्थलों को चिन्हित कर उनका विकास किया जा रहा है, जिसके कारण धार्मिक व आध्यात्मिक पर्यटन को बढ़ावा मिल रहा है। इन स्थलों में महादेव, पारिजात वृक्ष, मजीठा, चंद्रिका देवी मंदिर इत्यादि शामिल है।